दोस्तों सभी प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले कर्मचारियों के लिए यानी प्राइवेट नौकरी करने वाले लोगों के लिए बड़ी अच्छी खुसकबरी आ रही हैं अब ओफिस केंटीन में आपका खाना पिना सस्ता होगा अगर आप किसी प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं तो जो ओफिस में काम करने वाले स्टाप होते हैं कर्मचारियों होते हैं उनके लिए जो कंपनी में केंटीन होता ना उसमें आपका खाना पिना सस्ता होगा दरसल बात कुछ यह है कि ओफिस केंटीन में मिलने वाले खाने पर जो सबसीडी युक्त भोजन होगा उसके मुल्य पर अब GST यानि माल एवं सेवा कर नहीं वसूला जाएगा क्योंकि अब आप जो खाने पिने का मुल्य रहोगे उस पर आपको GST नहीं देना पड़ेगा जो भी खाने पिनी की चीज़ूं की नेट प्राइस होगी वो ही आपको पे करनी होगी अथोरिटी ओफ एडवांस रूइलिंग यानि की AAR का कहना की सबसीडी वाली रासी उन करमचारूं से ली जाती है जो कार खाने या कॉर्परेट ओफिस में खाने की सुविधा का लाब उठाते हैं और इसे GST कानून 2017 के प्रावदान के दद आप पूर्ती नहीं माना साएगा तो ऐसे मैं इसी बात का हवाला देते विए GST टेक्स को हटा दिया ओफिस केंटीन के खाने पिने की चीज़ूं पर ओके तो उमीद है प्रावट सेक्टर में काम करने वाले लोगों के लिए चोड़ा सा न्यूज अपडेट आपको जरूर जानने मिला होगा इसे तरह की काम की कबरे महतोपुन समाचार देखते रहने के लिए हमारे चैनल DLS News को सस्क्राइब करके बैल आइकोन जरूर दबा Trump